नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। कहते हैं ना कि सियासत की जुबान एकदम अलग होती है। राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष मिले मनोहर पर्रिकर से, गोवा के मुख्यमंत्री से, किस लिए तबीयत का पूछने के लिए गए थे, क्योंकि उन्हें दिक्कत है, पैंक्रियाज का कैंसर बताया जाता है। इससे पहले वो उनके बेटे को भी चार पांच बार फ़ोन कर चुके थे जिन दिनों वो अपना इलाज कराने के लिए बाहर गए थे। लिहाजा जब उन्होंने मनोहर पर्रिकर से मिलने की बात कही तो वो तुरंत तैयार हो गए। ये मुलाकात मनोहर पर्रिकर के ऑफिस में ही हुई, इसलिए कोई इसमें छिपी छिपाई बात नहीं थी। वहाँ पे उनसे मिलने के बाद वो अपने विधायकों से भी मिले थे, लेकिन जैसे ही वहाँ से मिल करके निकले और उसके बाद जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया वो कुछ अलग भाषा बोल रही है। उन्होंने दो बातें इंपॉर्टेंट कही है। एक बात उन्होंने ये बोली है कि मनोहर पर्रिकर ने कहा ने कहा कि जो फाइनल राफेल डील हुआ उसमें उनका कोई रोल नहीं है। दूसरा उन्होंने ये बात बोला कि इसे जो है आ, मनोहर पर्रिकर के पास धमाका करने वाले राज हैं। और उसके पहले यानी कि इस मुलाकात से पहले उन्होंने कहा था कि जो वीडियो आया था इसके रिगार्डिंग राफेल को लेकर के मनोहर पर्रिकर से ले वो प्रमाणिक है। तो अब ये बात अलग है कि उन्होंने कोची में जब कार्यकर्ताओं से बात कर रहे थे या बाद में जब उन्होंने कार्यकर्ताओं से बात किया तब उन्होंने इसमें ये बात स्पष्ट नहीं की कि क्या ये मनोहर पर्रिकर से जो मुलाकात हुई है मंगलवार के दिन, उस मुलाकात में ये बातचीत हुई है या वो पहले की बात है या वो अपने हवाले से ये बात कर रहे हैं, ये उन्होंने क्लियर नहीं किया। लेकिन राजनीति में होता क्या है कि जब आप राजनीति संदेशों से चलती है तो ये बात फैक्ट है कि हाँ राहुल गांधी की मुलाकात मनोहर पर्रिकर से हुई और उसके बाद जो कुछ भी उसके रिगार्डिंग वो बोलते हैं बिना उनको कोट किए हुए तो उसका तो कोई खंडन करेगा नहीं, क्योंकि मनोहर पर्रिकर तो ये मान के चल रहे हैं कि शिष्टाचार मुलाकात थी, आप तबीयत पूछने के लिए आए थे। अब वो कह रहे हैं कि उनके पास धमाका करने वाले राज हैं, वीडियो प्रमाणिक है, तो स्वाभाविक है कि इस मुलाकात के मायने तो निकाले जाएंगे। इसी बीच में एक और डेवलपमेंट क्या हुआ है कि जो कांग बीजेपी के विधायक हैं आ, वो वो जो है उनकी तारीफ़ कर रहे हैं राहुल गांधी की, और वो कह रहे हैं कि बहुत सिंपल हैं और उन्होंने जिस तरह से मुलाकात की वो बहुत अच्छा लगा और तरह तरह की बातें। तो उससे जो है और संदेश जा रहा है कि क्या ये मुलाकात राजनीतिक थी, क्या ये संदेश देने के लिए ये मुलाकात की गई थी ताकि वो अपने कार्यकर्ताओं को संदेश दे सके, ताकि चुनाव के ऐन मौके पे जब राफेल को उठाना है, इशू बनाना है, चूँकि मनोहर पर्रिकर रक्षा मंत्री रह चुके हैं, तो वो राहुल गांधी कुछ भी कोट करेंगे कि हाँ हमारे पास ऐसी पुख्ता जानकारी है, तो कम से कम उनके पास लोग ये कयास लगाएंगे कि हाँ ये मनोहर पर्रिकर से मिले थे, लिहाजा हो सकता है कि कोई बातचीत हुई हो। तो ये कहीं ना कहीं यदि ऐसी बात वो कर रहे हैं कि धमाका करने वाले राज हैं मनोहर पर्रिकर से मुलाकात के बाद, तो वो सियासी संदेश दे रहे हैं। अब देखते हैं आगे इसमें क्या डेवलपमेंट होता है, क्योंकि हमेशा जो है राजनीति किसी न किसी मतलब से होती है, मेल मुलाकात भी यूं ही नहीं हुआ करती। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते देखें हमारा डिजिटल चैनल InKhabar, उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जा कर के सुझाव जरूर लिखें। Thank you.